himachal से एक दुखद खबर सामने आई, जिसमें himachal के डीप्टी सीएम मुकेश अग्निहोत्री की पत्नी प्रोफेसर simi agnihotri का शुक्रवार रात को निधन हो गया। उन्हें सांस लेने में दिक्कत हुई थी, जिसके बाद उन्हें अस्पताल लाया गया, जहां डॉक्टरों ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। इसकी जानकारी खुद मुकेश अग्निहोत्री ने देर रात 12 बजे अपने Facebook पेज पर दी। मुकेश अग्निहोत्री ने बताया कि simi agnihotri के पार्थिव देह को उनके पैतृक गांव गोंदपुर जयचंद लाया जा रहा है, जहां दोपहर 1 बजे तक अंतिम दर्शन के लिए रखा जाएगा। 2 बजे अंतिम संस्कार होगा। 56 वर्षीय simi agnihotri Himachal प्रदेश यूनिवर्सिटी में लोक प्रशासन विभाग में प्रोफेसर थी। 2 दिन बाद यानी 12 फरवरी को उनके घर जागरण होने वाला था, जिसके लिए उन्होंने वीडियो भी सोशल मीडिया पर डाली थी। simi agnihotri के निधन पर सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू समेत कई नेताओं ने दुख जताया है।